तो एकदम होटल जैसा dal fry और जीरा राइस बनाने के लिए आप मैंने एक ग्लास दाल ले ली है अरहर की। आप चाहें तो इसमें वन फोर्थ मूंग की दाल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, वो भी डलती है कई जगह पे, पर आप सिर्फ अरहर का करेंगे तो भी अच्छा बनेगा। तो मैंने इस ग्लास के मेज़रमेंट से लिया था जो मैंने आपको अभी दिखा दिया है। इसके बाद दाल को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है तीन बार, और इसके बाद हम इसे फिर अपने कुकर में चढ़ा देते हैं। तो अपनी सारी दाल को हम कुकर में डाल देंगे। अब जब हमारी एक ग्लास दाल थी तो आप किसी भी ग्लास के मेज़रमेंट से लें। अब जैसे एक ग्लास दाल थी तो इसमें मैं तीन ग्लास पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आप ज़्यादा लें तो आप थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कर दीजिएगा। तो यहाँ पे तीन ग्लास पानी ऐड कर देंगे हम, और उसके बाद हमें इसमें कोई मसाला नहीं डालना है, सिर्फ थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड करेंगे हम। यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी डाला है मैंने, और बस आधा ही चम्मच मैंने इसमें नमक ऐड करा है। इसके बाद हम इसमें तीन से चार सीटी आने देंगे। तो इसमें सीटी आने देते हैं जब तक हम अपने जीरा राइस तैयार कर लेते हैं। तो जीरा राइस के लिए भी मैंने एक गिलास चावल ले लिए हैं, इनको भी अच्छे से वॉश कर लेना है हमें। तो ये मैंने वॉश कर लिए हैं अच्छे से, जिससे कि इनका सारा स्टार्च निकल जाएगा। इसके बाद कोई भी कढ़ाई या फिर आप कुछ भी ले लीजिए और उसमें डालिए आप थोड़ा सा ऑयल। पर मैं घी का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि जो आप भी घी का कर सकते हैं, घी में जो जीरा राइस है बहुत अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पे मैंने देसी घी का इस्तेमाल करा है। तो इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे। और देखिए मैंने यहाँ पे चावल हम जब तक के लिए हल्का सा पानी डाल दिया है, बिल्कुल उनके लेवल को टच कर रहा है, जैसे कि वो थोड़ी देर गल जाए, इससे चावल अच्छे बनते हैं। इसके बाद इसमें हमने अपना जीरा डाल दिया। अब जीरे को हम अच्छे से पकने देंगे, कच्चा बिल्कुल मत छोड़िएगा वरना जीरा राइस अच्छे नहीं लगेंगे आपको। तो इनको चला देते हैं और पकने देते हैं अपने जीरे को अच्छे से। उसके बाद ही हम इसमें अपने चावल ऐड करेंगे। और आप चाहें तो इसमें कोई भी खड़ा मसाला ऐड कर सकते हैं और फ्लेवर के लिए बाद में आप उन्हें निकाल भी सकते हैं। तो मैंने ऐड नहीं करा है, नॉर्मल बना रहे हैं, आप चाहे तो कर दीजिएगा। तो इसके बाद इसको अच्छे से पक जाने देंगे। ये हो चुका है लगभग। इसके बाद हमें क्या करना है, अपने जो भी हमने जो चावल रख रखे थे उनको इसमें ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे ही मैं अपने चावल ऐड कर रही हूँ, इसमें सारे चावल इसमें ऐड कर देते हैं और फिर इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आप इसे ज़्यादा बीच में मत चलाइएगा वरना जो चावल हैं वो खुले खुले नहीं बनेंगे, चुप चुप बनेंगे। और इस बात का ध्यान रखें कि आप जितना भी पानी डालना हो अभी डालिएगा, ऐसा नहीं करें कि बीच में हटा के गर्म पानी ऐड कर दिया, इससे आपके चावल चुपक जाते हैं, अच्छे नहीं बनते हैं। मैं इसमें थोड़ा सा हल्का सा नमक ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास चावल लिए थे, तो इसमें मैं लगभग दो गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। तो एक गिलास ऐड कर चुके हैं और एक गिलास और ऐड कर रहे हैं। आप अगर ज़्यादा लें तो ज़्यादा पहले डाल दें, अगर आप बीच में पानी ऐड करेंगे तो जो आपके चावल हैं वो चुप चुपे बनेंगे, खुले खुले नहीं बनते हैं। तो अब इसको मिक्स कर देते हैं। और ये देखिए अब इसमें आने दीजिए एक बॉईल, एक बॉईल आने देंगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे, अभी हाई फ्लेम पे चलने दीजिएगा आप। तब तक अपने कुकर की भी हमारी पाँच चौथी सीटी आ गई है, आप देख सकते हैं।
तो इसी समय आप गैस का फ्लेम बंद कर दीजिएगा। आपने अगर पहले से दाल भिगो रखी है तो चार सीटी बहुत है, अगर नहीं भिगो रखी है तो आप पाँच सीटी लगा दीजिएगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं हम चावल। लीजिए, चावल में उबाल भी आ गया था, गैस का फ्लेम भी मीडियम हो गया और चावल भी पक चुके हैं। पर अभी इनमें हल्का सा पानी हमें दिख रहा होगा साइड से। हम इसमें आप कोई भी चाकू वगैरह लें, उसको इस पर डिप करके चेक करिए। इसको पाँच मिनट और पका लेते हैं। तो पाँच मिनट बाद इसे चेक कर लेते हैं। तो देखिए चाकू अभी थोड़ा सा गीला हो रहा है तो इसे थोड़ी देर और पका लेंगे हम। और ये देखिए, इसको चला के देख लेते हैं हम अपने चावलों को। और आप इसे किसी में भी निकाल के रख दीजिए। देखिए चावल कितने अच्छे बने हैं खुले खुले बने हैं और गीले भी नहीं, हल्के से गीले हों तो आप दो मिनट और पका लीजिएगा। ये देखिए कितने टेस्टी लग रहे हैं चावल दिखने में जीरा राइस। और आप इसके ऊपर धनिया डाल सकते हैं, धनिया पत्ता वो और अच्छा लगेगा। ऑप्शनल है, कंपलसरी कुछ भी नहीं है। तो ये जीरा राइस तो बनके बिल्कुल तैयार हो सकते हैं, एकदम रेस्टोरेंट जैसे घर पे आप बना सकते हैं, तो वो बना लीजिएगा आप, ज़रूर बनाइएगा और मुझे बताइएगा आप इसे कब बना रहे हैं कमेंट सेक्शन में। तो ये देखिए दाल को हमने अपनी सीटियों के बाद खोला है, तो ये देखिए दाल भी अच्छी तरीके से पक चुकी है। और इसके बाद हम अपना दाल को भी प्रिपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई ले ली है और इसमें मैं सरसों का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ। जो Dal fry होता है इसमें सरसों का तेल बहुत अच्छा लगता है, तो इसको अच्छे से गर्म होने देंगे हम। उसके बाद यहाँ पे मैं इसमें कुछ खड़े मसाले डाल रही हूँ। दालचीनी और तेज़पत्ता ऐड करा है मैंने, आप चाहे तो सूखी लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसमें जीरा ऐड कर दिया है मैंने एक चम्मच। इन सबको अच्छे तरीके से चटक जाने देंगे, यानी कि पक जाने देंगे। उसके बाद फिर हम इसमें अपने मसाले ऐड करेंगे, इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए पक चुका है और आप चाहें तो इसमें लहसुन ऐड कर सकते हैं, पर मैंने डायरेक्ट प्याज ऐड कर दी है, लहसुन अवॉइड कर रही हूँ आज। Dal fry में कुछ लोग लहसुन भी डल, डलवाते हैं, पर आज उसके बिना बना के बता देती हूँ आपको। तो इसमें यहाँ पे मैंने तीन मिर्ची डाली है बीच में से स्कैटर करके, बीच में से मैंने कट लगा दिया है इनमें, आप देख सकते हैं। और इसको अब यहाँ पे मैंने कटी हुई मिर्ची भी ली है, तो इनको भी इसमें ऐड कर देती हूँ। तो ये तीन मिर्ची हैं, इनको सिर्फ फ्राई करने के लिए डाला है, ये दाल में नहीं इस्तेमाल होंगी, क्योंकि जब हम दाल चावल खाते हैं उनके साथ फ्राई मिर्ची बहुत अच्छी लगती है। और और आप अगर इन्हें पहले फ्राई कर लेते हो तो अच्छी नहीं लगती, ऐसे फ्राई करेंगे तो ये जलेंगी भी नहीं और बहुत टेस्टी लगने वाली हैं। अपनी प्याज को अच्छी तरीके से पक, पका लेना है हमें, ढक ढक के जला चला के इसे पका लेते हैं अपनी प्याज को, क्योंकि प्याज अच्छे से पकेगी तो आपकी दाल भी अच्छी लगेगी आपको। तो ये देखिए टाइम अच्छे से मतलब टाइम हो गया है, प्याज भी पक चुकी है। और ये देखिए अब आप जो हमारी जो मिर्ची थी वो भी फ्राई हो चुकी है, तो इन्हें भी निकाल लेते हैं। आप इन्हें अपनी दाल के साथ खाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे आपको ये। इनको निकाल लेते हैं अपनी तीनों मिर्चियों को, और आप चाहें तो इन्हें दाल में भी छोड़ सकते हैं, आपके ऊपर है। तो मैंने ही फ्राई करने के लिए डालनी थी, तो सिर्फ फ्राई करके निकाल रही हूँ मैं, तो निकाल लेते हैं। और जैसे ही आपकी मिर्ची निकले तो इनमें फटाफट से डाल दीजिएगा अपने टमाटर।
तो ये देखिए, प्याज तो हो गई है, अब इसमें डाल देती हूँ मैं अपना एक बारीक कटा हुआ टमाटर। मैंने प्याज भी एक ली थी, टमाटर भी एक लिया था और मिर्ची धो ली थी। तो अब इन सबको मिक्स कर देते हैं। इसके बाद फिर हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। पहले इसको एक बार चला लेंगे। ये देखिए तो टेस्टी लगेगी आपको दाल, क्योंकि घर पे बनाते हैं तो हर चीज़ अच्छी लगती है। और और आज की जो दाल चावल की रेसिपी है, होटल जैसी है बिल्कुल। और इसमें सबसे पहले मैं थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। धनिया बोल रही हूँ, हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ, क्योंकि पहले भी डल चुका है। थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है, एक चम्मच धनिया पाउडर, इसके बाद आधा चम्मच गरम मसाला, इसके बाद मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा दाल का मसाला। आपके पास ना हो तो आप मत डालिएगा, ऑप्शनल है। थोड़ी सी यहाँ पे मैं मिर्ची डाल रही हूँ, कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ मैं। ये ज़्यादा तीखी नहीं होती है, आप चाहें तो नॉर्मल वाली भी डाल दीजिएगा। इसको सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर देते हैं। तो इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है हमने, देखिए। अब इसके बाद आपको क्या करना है, जैसे कि आपका मसाला जले भी ना और अच्छे से पक जाए और तेल छोड़ दे, उसके लिए आपको इसमें आधा ग्लास पानी ऐड कर देना है। तो कर दीजिए आधा ग्लास पानी ऐड। इसको आप अच्छे से मिक्स कर दीजिए इसके साथ। ये देखिए, अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद फिर इसे ढक देना है मीडियम फ्लेम पे। जब तक ये तेल ना छोड़े पकने दीजिएगा, और तेल छोड़ देगा तो आपका टमाटर प्याज सब अच्छे से पक भी चुका होगा। ये देखिए साइड में देखिए ज़रा कितनी अच्छी तरीके से तेल छोड़ दिया है, प्याज टमाटर सब पक भी चुका है। और लगभग मैंने इसे आठ मिनट पकाया था, और आप देख लीजिएगा तेल छोड़ने तक पकाइएगा। पर ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है दिखने में हमारा मसाला, और दाल भी बहुत टेस्टी बनेगी हमारी आज की। चावल तो बन ही चुके हैं, आप चाहें तो आप इन जो हमने मसाले खड़े मसाले डालते हैं निकाल सकते हैं, पर दाल में भी डालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए ये तो हो चुका है बिल्कुल तैयार। ये देखिए कितना टेस्टी लगा है। दो मिनट और पका लेते हैं, चला लेते हैं इसको, और इसको थोड़ा सा मैश कर दें आप चाहें तो इससे। अगर आप ऐसे ही ठीक लगता है तो आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं। इसके बाद में अब इसमें अपनी दाल ऐड कर देंगे लास्ट में। तो ये दाल ऐड कर देते हैं हम अपनी। तो ये देखिए सारी दाल ऐड कर देते हैं कुकर की। इसके बाद इसको क्या कर देते हैं, मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। ये देखिए दाल का कलर पूरा चेंज हो जाएगा हमारे मसाले की वजह से। मसाला इतना टेस्टी बना है, देखिए पूरा कलर चेंज हो चुका है। दाल काफ़ी ज़्यादा थिक बन गई है, तो हमें इसे ज़्यादा थिक नहीं करना है, थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे लगभग एक गिलास पानी ऐड करूँगी मैं, इसमें थोड़ा उबलेगी भी तो नॉर्मल हो जाएगी। यहाँ पे मैं इसमें एक गिलास पानी ऐड करूँगी, पर ध्यान रखें पानी आप गर्म ही इस्तेमाल करें। मैंने कुकर में ही पानी गर्म कर लिया था, तो एक गिलास गर्म पानी डाल दिया मैंने। और पानी गर्म इस्तेमाल करें, अगर आप ठंडा पानी इस्तेमाल करेंगे तो दाल और पानी अलग अलग दिखेगा, इस वजह से गर्म इस्तेमाल करेगा। अब इसको एक बार अच्छी तरीके से उबल जाने दीजिएगा हाई फ्लेम पे, और फिर उसके बाद आप गैस बंद कर दीजिएगा। बस देखिए, ये देखिए हल्का हल्का उबाल आने लगा है, तो इसको थोड़ा चला देते हैं जिससे कि नीचे लगे ना।
और ये देखिए, इतनी टेस्टी लग रही है दाल दिखने में। और इसमें हमने कुछ ऐड नहीं करा है और होटल्स में इसमें काफ़ी कुछ मतलब कलर वगैरह ऐड कर देते हैं तो वो सब भी नहीं करा और फिर भी बहुत टेस्टी लगेगी आपके घर में सबको। आप चाहें तो इस समय इसमें धनिया पत्ता ऐड कर दीजिएगा। और फिर ये देखिए कितनी टेस्टी बन के तैयार हो चुकी है हमारी दाल। इसको थोड़ी देर और चला लेती हूँ मैं और अब गैस का फ्लेम मैंने मीडियम कर दिया है। तो वैसे दाल बिल्कुल तैयार हो चुकी है, आप बंद कर दें थोड़ी देर। तो तो मैंने अब गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दिया, आप देख सकते हैं। अब इसके बाद इसमें मैं दो चम्मच घी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि अगर हम लास्ट में दाल में घी या फिर धनिया ऐड करते हैं तो फ्लेवर इन्हेंस हो जाता है, बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो आप करना चाहें तो कर सकते हैं, वरना आप अवॉइड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसके बाद दाल को एक बार चला देते हैं और लीजिए, दाल बन के तैयार हो चुकी है, यम्मी यम्मी ऐसे ही हमारे चावल भी बन के तैयार हो चुके हैं। तो dal fry और जीरा राइस का कॉम्बिनेशन आपको कैसा लगा और आपको ये कैसे लगते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो आप इनको सलाद के साथ, दाल चावल को और हमारी चुकी हुई मिर्ची के साथ सर्व करिएगा। आपकी फैमिली में सबको बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपकी फैमिली में सबको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा प्लीज़, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। मिलेंगे फिर, बाय बाय।